आप आगे जी स्टोक्स बे एहे करीब होना हैगा किंग्स कोड तो पंताली पंजा किलोमीटर दूर है एथे बीच हैगा ते एदी जिमें लोकेशन बहुत सूनी है पत्थरा मीच दी लांके जाना पहना पहना ते दखानिया हो नू पहला ता नोट करो आथे देखो हर जगा तो नुआ इदा ना मिल जूगा बार्बीक्यू बगएरा एथे या के दुभी कुकिंग कर साया दें कुछ भी बना के आवदा खासा आदें एथे डालर एकका सिक्का पाउना बेंदा हो चा वो बार्बीक्यू वाले चा ते फिर उत्थे गैस बगएरा सारा कुछ तो सी य मिट्टी बहु पूली हुई पाईया अवास होनी रही होनी संदू पाणी दी हुआ है अवाद को आदें थोड़ी लंगना होना पाउ बेच बेच दी अचे वजब बनियां हो यह पर अपर उद्धा बैंड नूँ अब दानी के ड़े टायमानिया बनियां होनी है है हुआ है कि बेच है हुआ है कि बेच्प़ बड़ी लुकमी जी थांते बीच बना होया है पारी कीने रास्ता खोज जया है आधी पुर्शानी खोज जया हो ना पुरा एड़ाइंचे बना है इदर भी जानता जेख्यों इदर भी जानता है हाहा एक आधी नेकला के जाने होनक है हुआ हाँ देख्ख्यों आ देख्यों आगे बीच अधर ना देख्ख्यों हुआ कि अ गया भी जानता खोजरा आगे बीच इंदर आख्यों में पार्स कि कि दुआ आगे तो ग्यानता है प्रप्राइब डिया हो प्रफ्राइब करता है आप बाट ए कर दो को दो घर दो एक तो जाना सेड़ा दे लगड़ा नहीं दिख रही हैं तो नो भी मच्चीय जी लाग दियां एद दो हैर उन्नी वीदे विच्छ थे अगग लागी सी ओधो तो तुसी आए देख लो भी हले तक के हरीया नहीं हो यह एठ तक बहुत अगग लगी सी क्टोकाट साथे पंच लाग अगया जड़ीया जान वरानिया ओख खातम हो गयां सी ओस टाइम में नहीं है तो यह दो इतर देखन आये सी के सारा कुछ है थे काड़ा काड़ा हुंदा सी का आरे पर होन ठीक अभी हुन थोड़ा हर्याली हो गया ओधो थोड़ा थोड़ा किते ना किते अगण लगया बहुत जानवर मतलब मरगे सी के तोई देख ही सागते हुंदा अगगे होर भी भखाओंगे बहुत दूर दूर तक मतलब अगण लगई होई सी के हां जी होन आपां आयांगे रैप्टर डोमेन ते आ तुभी देख सागते हुं ते आगी अंट्री है दी अगगे सामने चाल दें अंदर आपां होन ताइमिंग ताइदी साड़े के रांदीजी में कही होई है ते खुली होगी बाकी देखांगे होन एट टाइम जाके बे की बन दा की नहीं बन दा ते आप देखो यह पच्चाल दें होना बन दे सरफ चारी यहां साड़े तो बादा आपल ते जे ओपन होगा ते जे कोछी देख्योगा लाफरेंगा केड़ा केड़ा आप लाइस आदे हैं चो देखो आई थे रेट दिते होया आप देखो अपना बाज फड़ाया बाई नो बाज नहीं सरी आ अवल बाज बाज भाज भी फड़ा सादे हैं बाच्छो पर दे एक्स्टा चार जिसी तो देखो अच्छा भी नहीं जा बड़ा को लिखाद सुषी टो बाज झाफर लाग भाज की अरहीं सरी और उंके थे बाजसनोंी अज वैशना थीड़ास्थ प्लत अप्राओंगारें वहा लाज के लुए जाएस्टा फ्टा लाजना और प्लत बाज आवलने के लिए ऐच्छोंी अफस्टादा वहाए ये वब वाद sé है, गर ल weather ब toujours सकत्व है, लगा कि लूपे से लगाना बाता कि ले ले लिए ले लेड़ लिएीजिज़ ब लेड़ ले लेद लेज़ के लेखा है अचीर को पुरत ले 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 लड़ ले कर लेनों, ले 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 लेखा है ले만 लेवरंगा लेखे हैं पने लिर से ही ले लिगा ber स्वासि ली कर्या ओा हो लो है बेर ले लटने लोली लोली को健त है उ है Σब्सक्स कर्या है कंब मजशिए अवारी चाइन कर द qua मत बाइने देखते हैं जाता है कि अवारी जुब फिर्फ कि अली है वह इए बन्यारी उड़ीपा प्याते वारी पाइन कि अवारी अचली अवारी लारी जूब ये दोगाई 생ता है only problem is she's fast asleep back there I would like her out here doing some cool stuff for me so I'm gonna need a little bit of help I'm gonna count down from three and once I get past one I would love for all of us to yell her name as loud as we can her name is shush whatever it is you're really nice and loud if you want me to be quiet you can channel that into your shush yelling as well just need some real passion behind it again I'm gonna do a big three two one all gonna yell shush nice and loud sound good yeah wonderful really trusting you guys it's just me it's supremely awkward all right three two one shush oh what do you reckon shush oh hello that is a keen keen bird hi everybody this is a beautiful shush she is though this is a beautiful eastern or australian barn owl now the barn owl is one of the most widely distributed raptor species right the way across the world not just here in australia if you stick and chew just australia you're gonna find a barn owl on every continent on every part of the continent part of me except for the nullarbor but worldwide they are on every continent except for antarctica so these birds have a massive distribution and as long as you've got trees and you've got rodents in the same place you're gonna find a barn owl pretty close at 10 which is a good thing because they're pretty stinking cute um now shush here she is one of our longest standing members of our bird show she's about 14 years old now a lot of folks say that a barn owl in human care or in the wild only has a lifespan of between six and eight years but shush here being a 14 year old girl she's definitely surpassed that by almost double and our oldest barn owl here at raptor domain just hit his 22nd birthday these birds can be incredibly long lived if you give them the right care and the opportunity to do so now shush here she's a bit more of a lap dog than a glove bird like you've met so far so if you feel so inclined you can make a nice flat lap like so and she'll come and have a little sit me down now just like with our beautiful tawny frog mouth so you can pat them just use the back of your hand and going down the back i know you're very excited shush i'm earning my payment i promise you want to tell me a sushi that is a very nice bird all right it was a little lap so i'll pop a glove on there just because her talons can be just a little bit spiky and it uh doesn't feel so good for the little one you don't have to if you don't want to just making sure those little fingers that you don't want to that's okay you want to just have a pat instead she's very soft so our barn owls have what some people say the softest feathers of any bird species worldwide and this enables them i don't know if they have no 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 i don't know if they have no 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 we have to go here so we have to go here so we have to go here so we are seeing that we have to do all the time we are going to do it so i thought that we have to go to 12 12 कि दरनमी था मना रहे हैं